लुजाए लुजाए जो भी आपने ताइरी की है वह ठीक है अब आगे आप थोड़ा सा अपने माइंड को रिलेक्स दीजिए ठीक है अब हमें करना क्या है कि जो भी आपने पढ़ाई की है आप रिवीजन भी कर चुके हैं पढ़ाई भी हो छुकी है तो अब जितना हो गया है, दीए, कभी भी ऐसा नहीं होता है, कि आदमी सब कुछ पढ़ ले, क्योंकि दिमाग में यह चलता रहता है, कि मेरी यह चीज छूट गई है, यह चूट गई है, मगर इससे आप टेंशन मत लिए, अब जो छूट गया है, वो छूट गया है, कभी भ करता है, उसका भी कुछ न कुछ पोल्शन छूटा ही हुआ होता है, तो आप इस शीज की टेंशन आले, बस आपको यह होना चाहिए, कि आपने अभी तक जितना भी पढ़ा है, अगर वो आता है, तो वो आपका अच्छे से वहां पर होना चाहिए, उसमें कोई गल्ती नही होनी चाहिए, ठीक है, तो यही है, एक आप, मैं आपको एक छोटी सी कविता है, वो सुनाता हूँ, कि जब तक ना हो सफल नीम चैन को त्यागो, तुम संगर सो का मैदान, छोड़ मत भागो तुम, कुछ किये बिना यूहीं जय जय कार नहीं होती, और कोशिश करने वालों हैं, इतना connect हो पाए हैं, कि मैंने आपको इतना, जो भी मैं कर सकता था, वो मैंने आपको deliver किया, आपका फीड़े की तना अच्छा रहा, कि मैं लगातार काम करने के लिए, लगातार वीडियो बनने के लिए, हमेसा मैं, मतलब ही मोटीवेटेड रहा, ठीक है, आगे भी हे ह आपको review डालूँगा कि exam कैसा आ रहा है जो लोगों का 5 का है वो किरपया आकर comment section में आप बताएं कि आपका ये exam कैसा हुआ इसी video की comment section में आप बता दें और किस type की question आए थे ताकि जब हम overall video बनाएं तो पता चल पाएं कि video कैसा रहा है मतलब कि exam कैसा रहा था और जिससे आने वाले लोगों के लिए थोड़ी सी help मिल पाएं ठीके दोस्तों तो ये आपको करना है जब आप exam दे के आएं तो ये करना है उसके अलाबा देखी दोस्तों आपने करा क्या है जितनी भी आपने पढ़ाई किये आप ये सुचिए कि आपने सिर्फ उतनी पढ़ाई नहीं किये आपने पढ़ाई किये पहली क्लास से लेकर graduate हुए है आप यानि कि आपने 15 साल के किये 12 तक तो आपके यह हो गए फिर 13 य इसा question आता है जो हो सकता है हमने 7th में पढ़ा हो 8th में पढ़ा हो जिसके लिए हो सकता हमें मार भी पढ़ी हुई हो है ना तो ऐसा question आपको मिल जाएगा तो वह आपको अच्छे से number दिलाएगा आपको थोड़ा सा ध्यान ये रखना है कि आप negative marking जो है उस पर थोड़ा सा क है मतलब 10% या 20% मतलब यह समझ दीजिए कि अगर आपका 60 से 70% हो गया ठीक है फिर आप negative के चक्कर में ना पढ़े हैं आपका इतने पही selection हो जाएगा मगर अगर आप गलत ज्यादा कर देंगे तो आपकी ये भी ले डूबिंगे हो सकता है आप 40% पर आ जाए तो इसलिए negative marking का आपको विश्य ध्यान रखना है अच्छा तुक्का लगाना नहीं लगाना इसके में बारे में आपको बता देता हूं तुक्के में करना क्या है आपको कि अगर चार option है हमाल लीजिए और चार में से अगर आप दो eliminate ये कर पाते हैं कि ये दोनों तो answer नहीं हो सकते तब आप पहले या दूसरे में से तुक्का खेल सकते हैं सिर्फ इसी इस्तिदी में आप करेंगे otherwise आप ये ना करें ठीक है अगर दो eliminate कर देते हैं तब आप करें और ना करें ये ही मेरी सला है और इसके अलावा आप exam center पे बिल्कुल time से पहुंचें जो भी आपका समय हो उससे पहले margin आप बना के चलें कि आप अपना पूरे जो आपका admin card है जैसे कि मैंने बताया था है कि आप हो सके तो दो copy लेके जाएं कि अगर एक miss भी हो जाए तो दूसरी आपके पास रहने चाहिए उसके अलावा आपके पास दो photo होने चाहिए और जो आपकी ID है एक original ID लेके ज पास ठीक है तो यह सारे चीज होने चाहिए उसके अलावा जब आप college के अंदर जा रहे हों तो जो भी checking staff होता है उससे बहुत ही politely बात करनी है कोई वो नहीं करना है वो उसकी duty कर रहा है अपनी ठीक है तो आप अच्छे से करें क्योंकि कि किसी भी तरीके का हमारा misconduct जो है हमें exam से out कर सकता है इसलिए नहीं जो checking staff है और नहीं जो वहाँ पर आपका जो इन्विजिलेटर है उनसे भी किसी प्रकार की बत्तमीजी नहीं करनी है ठीक है इन सब चीज़ों का धियान रखें और आपके हाथ जो है वो धुलेगी होने चाहिए देखिए उस पर इंक और हो जिससे कि क्योंकि वहाँ पर आपका biometric होने वाला है तो आपके fingerprint ठीक तरीक से आप आए ठीक दोस्तों फिंगर्प्रिंट के बात यह हो गया और हाँ यह चीज़े आपको फोलो करनी है और हाँ डाइट पे देखिए कुछ ऐसा खा के मत जाईए आप अगर आपका morning में है तो कुछ इतना हैवी मत खा लिजे कि वहाँ पर आपको नीज आने लगे या फिर कोई digestion से related प्रॉब्लम हो आप हो सकते हैं तो light खाना लीजिए सुबह की समय पर ठीक है light food लीजिए अगर morning में है और अगर दुफैर में भी है तब भी आपका खाना हलका होना चाहिए और खासकर आप dairy product अगर avoid कर सकते हैं तो करिए क्योंकि उसके बाद gas वगेरा बनने लगती है तो वह आपको एक अगर दूफैर करते हैं आप उसे पीजिए और अच्छे से आपको ताकि energetic रहें आप एक्जाम के बीच में और आपको जैसे की आज है तारीक चार तारीक तो चार तारीक की आपको जो night है वह आप अच्छे से sleep करें ठीक है तो आपको हो सके तो deep sleep करें यहाँ पर अच्छे से अपने sleep ले रखी होगी तो आपकी जो brain की functioning है वो भी अच्छे सा काम करेंगी और logic आपको समझ में आएंगे तो ठीक है इसके लिए नीम बहुत जरूरी है हो सके आप जितना जल्दी हो सकता है आज रात को सो जाए और सुबह अपने आराम से जो भी टाइम है आप अपन इतना साल का cutting परिश्रम रहा है तो उसी तरीके से आपका जितना भी इसमें रहा है जितना आपने तयारी किये उस हिसाब से आपको यह देखना है कि जितना आपने अभी तक किया है कम से कम वह अच्छा होना चाहिए ठीक है और मेरी तरफ से आपको बहुत-बहुत शुबक जब मेरा मजूद था जिसे माली यह 50 सवाल आते थे तो मेरे हमेशा 45 तक उसमें ठीक होते थे जब मेरा IGPS में बैंक में सेलेक्शन हुआ था तो अभी computer का उसमें काफी बड़ा रोल रहा था तो जब मेरा जब मैं fail होता था तो उस समय में मेरे क्योंकि scorecard में में देखता थ है और उसके अलावा आपको पता होगा कि मैंने आपको सब को inform किया था कि ICMR के अंदर vacancy निकली हूँ है अभी भी जैसे देखिए आपका ये exam तो चली रहा है हो जाएगा अगर आपका selection हो जाता है तो और अच्छा है means की भी तैयरी चलती रहेगी और अगर आपका किसी पूछा जाता है कि सर जब मैं किसी को बताता हूं कि form निकला हुआ है इसकी last date क्या है रहा भई last date का आपको क्या करना है आपको आज पर चला है तो आज form डाल दीजे है ना last date का पूंतियार नहीं करना है तो इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ आज जब आप सोईंगे तो ये वाला form डाल के सोईंगे ये मेरी आप सबको सला है कि आप ये form डाल के सोईंगे ताकि आपका ये paper में कुछ ऊपर नीचे होता भी है तब भी आपके पास एक opportunity रहेगी कि हाँ ये तैयरी और इस exam के लिए मैं आपको हर तरीके से materially provide कराऊंगा आपके लिए मतलब notes सी बनाऊंगा सब कुछ आपको मिलेगा अभी मैं इस exam का advertisement जो है वो description में paste करूँगा आप बहां से download कर देंगे और इसका form का link भी में paste करूँगा ताकि आप ये direct access कर पाएं ठीक है इस vacancy बारे में और आगे जो हमारा program चल रहा है जैसे कि मैंने आपको बताया है कि हम बहुत जल्दी जो है video conferencing के माध्यम से चालू करने वाले हैं counseling एक तरीक से ऐसे बच्चों को address करने वाले हैं जिनके साथ कोई ना कोई problem चल रही है जिस वज़े से वह exam qualify नहीं कर रहा है कभी उनका कुछ कंड़ हो रहा जाता है जो कोई भी ऐसा portion कि उनके लिए कौन से exam ठीक जाला है अभी इसके बारे में आपको और detail में बताऊंगा मगर हाल फिलाल में इसमें लगेगा समय लगेगा दो से तीन हपते लग सकते हैं मगर तब तक आपको करना क्या है ऐसे लोगों को संपर्क में लाना है हमारे चैनल से आपको जोड़ना है ऐसे लोगों को जिने वा तब हाँ पर audio से भी आपकी समस्या को address किया जाएगा और आपकी समस्या को solve करनेगा पूरा प्रियास किया जाएगा आपको guide किया जाएगा कि आपको कैसे करना है ठीके दोस्तों तो आप सभी की जितने भी मेरे नए subscriber हैं और जो पराने subscriber है मुझे पता है जो पराने लोग ह हम से जुड़े हुए है वो और और लोगों को वीडियो शेयर कर रहे हैं जिससे कि हमारे पास जारत से जारा क्योंकि मुझे पदा चलता है यहां पर जब मैं पैनल में चेक करता हूं तो मुझे पदा चलता है कि कितने लोगों ने मेरा वीडियो शेयर किया यह कितना नए सब सब्सक्राइबर आ रहे हैं डेली का परदा चलता है तो मुझे बहुत ही अच्छा आप लोग काम कर रहे हैं और इसी तरीके से आप आगी भी करते रहिए क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बता है मेरा टार्गेट है कम से कम दो से तीन महीने के अंदर में दस हजार लोगों गाइट कर पाऊं उनकी कांसलिंग कर पाऊं ताकि वह अपना केरियर में अच्छे से अच्छा प्रोग्रेस कर पाएं ठीक है तो अभी आपके लिए यह गिफ्ट है एक गिफ्ट समझ दिए कि यह जो एक्जाम इस समय की निकली हुई है वो है ICMR देहिए मै आपको वेबसाइट पर ले आता हूं यह है वेबसाइट ICMR Indian Council of Medical Research यहां पर आपको करना क्या है new registration करना है आपको जाकर और सबसे पहले आपको नूटिफिकेशन दिखा देता हूं यह जो नूटिफिकेशन है इसके अंदर vacancy निकली हुई है इसमें निकली हुई है PA की अग यह लास्ट डीट, जो रिक्वेस्ट है, आपको 9 तारिख का इंतियार नहीं करना है, आज मैं यह बना रहा हूं, 4 तारिख को, तो आपको चार तारिख को ही यह Form डाल देना है, यह मेरी आप से हाथ जोड का request है, कि आप इस Form को डाल दीजिए, ठीक है, यहाँ पर Assistant की भरती न प्राइटेरिया में आ रहे हो, उसका जो एज है, वो जनल में होने चाहिए, यानि कि जो इसके लिए एज है, वो में बता लेता हूं, इसकी 30 साल एज है, अगर आप SE, STK है, और आपको एज का रिलेक्शेशन नहीं चाहिए, तो आप इस पोस्ट के लिए भी डाल सकते हैं, और यहाँ पर आप UDC में देखिए, UDC में निकली हुई है, 64 से बेकंसी, इसमें 34 जो है, वो जनल की है, और SE की 9 है, और यहाँ पर 4 और 17, ठीक है, तो आप इसको, और यहाँ पर पर प्रसनल असिस्टेंट ही एक प्रकार का STENO है, जिसमें STENOGRAPHY मांगी जाती है, इसके अ तो इसमें कम से कम 3 साल का तो हो नहीं चाहिए, उसके अलावा, आपकी टैपिंग स्पीड 35 की मांगी है, हिंदी में या तो 30 की हो, ठीक है, तो टैपिंग के लिए आप टेंशन ना लें, टैपिंग मैं खुद करता हूँ, 80-85 तक की स्पीड आती है, वो आप लोग की में त की क्या आएगी, ठीक है, तो यह सारे आपके कवर करा दी जाएंगे, इस एक्जाम में मैं पूरी तयारी की आपकी जुम्यदारी ले सकता हूँ, क्योंकि अभी जो राज्य सभा का एक्जाम है, इसमें तो हम एक सब्ता पहले ही मिले थे, मगर इस एक्जाम में हम सुरुब तो आप प्लीज इस फॉर्म को डाल दीजिए, इसका मैं पीडिएफ दे देता हूँ, और यहाँ पर आपको करना क्या है, देखिए मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, निव रिस्टेशन में जाना है, निव रिस्टेशन में जाकर आपको यहाँ पर रिस्टेशन कर तो वो ये करेगा, तो मुझे लगता है, इस टेंडो ग्राफर बहुत कम लोगों को आती है, इसलिए कम से कम आप ये वाला code apply करें, assistant oblique UDC, ठीक है, तो आप दोनों ही post के लिए eligible हो जाएंगे, exam एक होगा, मगर rank according आपको मिल जाएगा, कि अगर rank आपकी अच्छी होगी, तो assistant है, अपनी परिक्षा में जाएं, ठीक है, तो इस exam के बारे में सारी detail आपको भरनी है, अगर कोई confusion हो, तो आप description में, आप comment section में लिखके, अगर कोई ये form भरने में आपको problem आ रही हो, तो आप मुझसे संपर करें, आपका reply दूँ को है, ठीक है दोस्तों, तो यही था, कल क आपके लिए बहुत बहुत शुब कामना है, और आप अच्छे से exam दीजिए, और जो हमारा mission है, जो मैं कहा रहा हूँ, कि आपको जोड़ना है लोग को, उसके लिए प्लीज अभी सुर्वात में देखिए, क्योंकि हमारा चैनल अभी नया है, हमारे पास इस समय तीन हजार सब्सक्राइबर है, तीन हजार है, अब सुचिए, अगर इन में से एक हजार बंदे भी अगर हमारे active हैं, और मैं जानता हूं, कम से कम एक हजार बंदे तो काफी active हैं, क्योंकि मैं वीडियोज पर आगर वीउ देखता हूँ, तो अगर पॉलिटी वाले पर भी देखे हैं, दो जार तक विव आए हैं तो ऐसे बंदे जो एक्टिव हैं और जिने हमारा काम अच्छा लग रहा है तो प्लीज अगर एक एक बंद जो है अगर पांच पांच लोगों को भी अगर हमारे बारे में बताएगा और कनेक्ट करेगा तो पांच शेयर की हमें स्ट्रेंट बहुत तो यह बताऊँगा कि किस तरीके से गौर्णमेंट जॉब और एक बिजनिस की तुला करेंगे देखिए मैं किसी का विरूद नहीं करा मगर एक तुलात्मा अध्यन करेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि हमें किस लाइन में जाना है ठीक है इंडिविजल की चैस होती है ठी अश्यक करेंगे देखिए